नमस्कार बच्चो मैं आपके सामने डीके चौधरी देखे आज जो इस वीडियो का जो टॉपिक है आज की क्लास का जो टॉपिक होगा वो मूल विधी में जो इंडियन पैनल कोट भारती दंड सहीता जो आईपीसी आती हैं तो उसमें मैं आज कुछ इंपोर्टेंट आईप मैं एक वीडियो दे चुका हूँ कि कौन-कौन से टॉपिक पढ़ाने होते हैं कौन-कौन से टॉपिक मैं पढ़ाऊंगा तो आज इस लेक्चर में हम थोड़े कुछ इंपोर्टेंट आईपीसी इंडियन पैनल कोट भारती दंड सहीता के विसे में पढ़ेंगे अब इनकी भारती है दंड सहीता अब आपके दिमाग में बात आरी होगी कभी जैसे हम सुनते हैं कि IPC और CRPC हालकि CRPC को हम किन्मिनल प्रोसीजर कोड कहते हैं जिसको आपराधिक प्रिक्रिया हम सहीता कह देते हैं राइट इन दौनों में डिफरेंस क्या है IPC क्या बताता है IPC तो कहता है कि अपराध की जो अपराध होता है कोई कराई में उसकी definition क्या होती है और साथ में इसमें कोई अगर व्यक्ति अपराध करता है तो उसका दंड का प्राबधान होता है तो यानकी अपराध की परिभासा क्या है और अपराध का दंड क्या है ये चीज़े तो IPC मे कहते हैं तो उसमें जो है प्रिक्रिया की विश्य में बताया गया कि कौन सा संगे अपराद होता है कौन सा एसंगे अपराद है कौन कोगनिजेबल अपराद है कौन सा नौन कोगनिजेबल अपराद है तो और फिर कौन से मजिस्ट्रेट की पास वो जो केस जाएगा फिर वहा अगर हम देखें तो देखिए IPC में कोई भी एक IPC एक कानून है अपने आप में जैसे अलग लग तरह के कानून होते हैं क्योंकि संसत के द्वारा एक कानून बना है तो हाला कि यह जो IPC है अगर हम देखें तो इसको IPC 8060 पोलते के 1860 में IPC को लाया गया था उस टाइम लागू कब किया गया था IPC को लागू इंप्लिमेंट हुआ था एक जनवरी 1862 से अब कोई भी जो IPC होता है उसके अपने अपने चैप्टर होते हैं चैप्टर का मतलब अध्या इसमें टोटल चैप्टर कितने IPC में 23 है और इसके लाबा हम धाराओ की बात करें जो इसमें अधारा हैं जिसको हम सेक्षन बोलते हैं तो टोटल इसमें सेक्षन या धाराएं जो है वो 511 हैं तो हमने क्या समझा कि भई इसको हम IPC 1860 बोलते हैं लेकिन यह लागू कब हुआ एक जनवरी 1862 को लागू हुआ इसमें टोटल अध्या या टोटल जो चैप्टर है वो 23 है और इसमें टोटल धाराएं जो सेक्षन है वो 511 हैं ठीक है और IPC किस से संबंदित होता है कि जिसमें अपराद की परिभासा बताई जाती है और अपराद के लिए दंड कितना मिलेगा इनके रिगार्डिंग डिसकसन होता है तो यह पॉइंट तो आप बच्चो समझ में आ चैप्टर 23 है धाराएं सेक्षन 511 है ठीक है अब जैसे इंपोर्टेंट धाराओं की बात करें इंपोर्टेंट हम IPC की बात करें कि जैसे इंपोर्टेंट IPC का मतलब क्या है महत्पूर्ण, इंडियन पैनल कोट, भारती दंड सहीता इसमें जैसे हम एक धारा लेके चल रह है तो यह 491 सम्मंदित है यह बच्चो जैसे आपने सुना होगा कि दहेज केस जिसको हम डॉरी केस कहते ही और यह दहेज केस से सम्मंदित है कि अगर किसी महिला को उसका पती या उसके नातेदार यानकि उसके रिष्थेदार उसके माता-पिता या कोई और भी अगर रूप से या सारे रूप से अगर उसको प्रतारित किया जाता है उसको चूट पहुंचा ही जाती है तो यह धारा जो है 30 चारसोटान में दोरी केस कहते हैं अगर किसी के उपर धारा 408 में डोरी केस लगता है तो पंस्मेंट उसका कितना होगा तीन वर्स का punishment होगा तीन वर्स की क्या होगी उसमें सजा होगी और साथ में क्या होगा इसमें जुर्माना होगा तो बच्चों ये case एक ऐसा case है कि जब divorce के case फिल होते हैं तो लगबग 95% fake case आते हैं जिसमें कोई महिला अपनी पती के उपर या पती के जो भी क्या नातेदार है उनके उपर एक ड्वारी case लगा देती है हाला कि Supreme Court भी इस बात को मानता है कि 95% जो case आते हैं वो fake case आते हैं ठीक है अब उसके बाद जैसे हमने दूसरी धारा एक ली हमने बच्चों एक धारा है 497 में हाला कि 497 में जो धारा है वो अब समाप्त कर दी गई है ये अब धारा 497 में समाप्त हो गई है लेकिन ये सुर्कियों में काफी रही 2018 में इसको समाप्त किया गया धारा section 497 को लेकिन ये क्या है और किस से सम्मादित है देखो धारा 497 में जो है वो एडल्टी से सम्मादित है किस सम्मादित है एडल्टी जिसको हम क्या कहते है जारकर्म कहते है और जारकर्म क्या होता है है जैसे एक्साम्पल के पहुआ हैं कोई दमपती है क्या है क्या है कोई दम-पत्ती यहन कि अब यह जो भार का मेंल है इस मेंल का जो है इस फीमेल के साथ कोई relation बन जाता है ठीक है अब मेल को पता पड़ती है तो मेल को मालूम हुआ तो मेल क्या काम करता था आप से पहले तो वो यह जो बहर का मेल है इसके इसके खिलाफ 497 में धारा लगवाता था जिसमें मेल को 5 साल की सजा का प्रॉविजन था ठीक है फिमेल को कोई सजा नहीं होती अब दूसरा इस टेक्चर देखो कि अगर मैं यहां लिखूं फिमेल और यहां लिखूं मेल माल लिजए कि यहां पर मैंने लिखा फिमेल यह जो मेल है इसका इस फिमेल के साथ जो बहार की कोई महिला है उसके साथ कोई रिलेशन से फो जाता है तो अब यह जो फिमेल है इ सजा का प्राविजन था और वो सजा का प्राविजन कितना था 5 साल महिला को कोई सजा नहीं हो रही थी तो 497 में धारा को जब सुप्रीम कोर्ट ने समाप्त किया तो एक concept ये भी रखा गया कि बहुत मेल और फिमिल दोनों के लिए कोई कानून ही नहीं है यहनकि इसका मतलब एक right to privacy का अधिकार हर व्यक्ति को है right to freedomness का अधिकार हर व्यक्ति को है कि अगर कोई male या female किसी भार के किसी व्यक्ति के साथ अगर relationship में अगर हो जाता है तो यह कानूनन कोई जुर्म नहीं माना जाएगा तो 497 में धारा समाप्त कर दी गई तो पहले यह एक adulty जो था वो एक कानून के दारे में था जिसमें एक सजा का provision 5 साल का था लेकिन अब वो सजा का provision समाप्त हो चुका है अब 497 धारा समाप्त हो चुकी है लेकिन अभी आप सुर्कियों में देखोगी तो जो force के लोग हैं जो फौजी हैं वो 497 धार का अब ब्रोद कर रहे हैं कि 497 धारा को समाप्त नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि इससे तो पती और पत्नी को एक तरीके से बहार सम्मद बनाने का पूरा दिकार मिल जाता है क्योंकि अब उनके खिलाफ कोई case तो हो नहीं सकता हाँ इतना जरूर है कि male और female जार कर्म के आ 5 साल का सजाका इसमें प्रॉविजन होता था और यह एडल्टी जार कर्म क्या है यह आपको समझ में आ गया होगा ठीक है अब उसके बाद बच्चो एक है धारा 377 यह धारा 377 की हम बात करते हैं तो इसको भी 2018 में क्या कर दिया गया धारा 377 को भी समाप्थ कर दिया गया है हाला कि इसमें धारा 377 में क्या था यह 10 वर्स और जुर्माने इसमें सजाका प्रॉविजन इतना था धारा 377 किस से संब्धित है धारा 377 का जो संब्ध है वो एक तरीके से यह कि इन्फॉर्मल हम यह कह सकते हैं धारा 377 यह ओफेंस की बात करता है धारा 377 अनलॉफुल ओफेंस अनलॉफुल ओफेंस का मतलब क्या है यह पर यह आप ऐसे समझो कि अन्नैचुरल रिलीशन्सिप अन्नैचुरल रिलीशन्सिप अन्नैचुरल रिलीशन एप्राकरतिक सम्मन्द तो को एप्राकरतिक सम्मन्द का क्या मतलब है यह पर धारा 377 अब नहीं है हाला कि यह काफी सुर्कियों में रही कि जैसे आपने देखा होगा कि मेल का मेल के साथ एक सम्मन्द बनता है फिमेल का फिमेल के साथ कोई सम्मन्द बनता है तो यह अन्नैचुरल माना जाता है उप्राकरतिक यह मेल हो यह फिमेल हो इसका किसी एनिमल्स के साथ को रिलीशन बनता है जानवर के साथ ठीक है तो यह अन नैचृरल में आते हैं अब क्या हुआ कि धारा 377 को समाप्त कर दिया गया है कि अगर कोया मेल के साथ रहना चाहता है को समेल के साथ रहना कि male male के साथ relationship में है या female female के साथ relationship में है तो इसको unnatural माना जाता है लेकिन हवाला Supreme Court ने कहा कि right to privacy का हवाला दिया ठीक है आर्टिकल 21 का हवाला दिया जिसमें ये कहा कि LGBT LGBT का मतलब क्या है कि LGBT को अभी अधिकार दिये जाते हैं L का मतलब होता lesbian, G का मतलब होता gay, B का मतलब bisexual और T क होते हैं L का मतलब lesbian है male का male के साथ संब्द होना वो lesbian मानी जाते हैं G का gay का मतलब क्या होता है ने lesbian का मतलब है महिला का महिला के साथ संब्द होता है G का मतलब है male का male के साथ संब्द होता है B का bisexual का मतलब क्या होता है कि male या female कि कि किसी male का male या female के साथ bisexual या कि संब्द हो सकत हूता है transgender का मतलभ क्या हूता है baccher जब हम transgender की बात करते हैं जो third person होता है जिसको हम क्या कहते हैं अरे third person का मतलब आप जानते हो कि third person किसको बोला जाता है ठीक है जो आई दिन हम third person को देखते रहते हैं Supreme Court ने भी third person को अधिकार दे दिया गया है transgender जिसको हम कहते हैं तो यहाँ पर एक बात समझ में आई कि यह काफी दिन से यह लड़ाई लड़ रहे थे कि हमें LGBT यहाँ कि हमें अधिकार मिलना चाहिए तो अब इनको अधिकार दे दिया गया है कि अगर कोई male male के साथ रह सकता female female के साथ रह सकती है तो LGBT इसको right बोला जाता है तो धारा 377 को समाप्त करते हुए कहा कि अगर कोई unnatural relationship में है तो इसके लिए कोई कानूनी अब देंड का कोई प्रावधान नहीं होगा धारा 377 समाप्त हो गई है अब इसमें एक चीज और है अब male male के साथ female female के साथ तो अब यहाँ तो कोई सजा का प्राविजन नहीं है लेकिन male या female अगर किसी animals के साथ unnatural relationship में है तो वहाँ पर कानूनी सजा का प्रावधान दिया गया है और इस कानूनी सजा में यह कि अब उसको सजा इस मामले में हो सकती और इसमें सजा कितनी होती है दस वर्स की सजा और क्या होता है बच्चो जुर्माना होता है क्या होता है जुर्माना तो ये तीनों धाराएं आपको जहां तक समझ में आ गए होगी चारसो अठानमे ए दहेज केस से सम्बन दित है जिसमें तीन वर्स की सजा और जुर्माना होता है धाराएं चारसो सतानमे एडल्टी जारकर्म से सम्बन दित था जिसको 2,08 में समाप्त कर दिया गया है हालाकि इसमें 5 साल की सजा का प्रॉबिजन था ये धाराएं तीन सो सतातर ये भी 2,08 में समाप्त हो गए ये LGBT को अधिकार मिल गया इसमें कि हम मेल मेल के साथ रह सकता फिमेल फिमेल के साथ रह सकती है लेकि मेल ये फिमेल एनिमल के साथ को रिलेशन सिप नहीं बना सकते है अगर बनाते हैं तो दसवर्स की सजा और जुर्माना होगा ठीक है, यह point आपको clear समझ में आये के नहीं आये, आ गया होगा और जहां तक आपने लिख लिया भी होगा, लिख लिया, अबे नालाय को लिखा के नहीं लिखा, हस ओर रहे हो अभी, चलिए खेर, तो जहां तक आप बच्चों आपने लिख लिया होगा ये, और समझ में भी आगया होगा, धाराय बच्चों बड़े अच्छे से, आप अच्छे से रट जाओ गया आप, और धाराय को ज्यादा 511 धाराय नहीं पूछी जाएंगे आपकी, वो लगवख 100-500 धाराय इंपोटेंट होती हैं, जो आती हैं, ठीक है, यह आप लोगों ने जहां तक इसको clear कर लिया, अब देखिए इसके लावा, उसके बाद हम देखते हैं बच्चों, जैसे आपने देखा होगा, एक धारा चार सो चौरान में होती है, कि जैसे एक साधी के होती हुए, दूसरी साधी कर लेना, तो यह कानूनन अपराद माना जाता है, तो यह 494 में धारा में हैं, किसमें? 494 में धारा में, कि आपने देखा होगा, कि व्यक्ति किसी भी धरम का हो, हिंदू हो, सिख हो, इसाई हो, जैन हो या बौध हो, मेल हो या फिमेल हो अगर एक साधी के होते हुए अगर वो दूसरी साधी कर लेता है कानूनन अपराद माना जाता है और इसमें सजाका प्रोविजन कितना है बच्चो इसमें सजाका जो प्रोविजन है वो साथ वर्स और क्या होगा वो जुर्माना होगा लेकिन मुस्लिम पुरुष को वो IPC की धारा 494 के अंतरगत नहीं आएगा Only Muslim महिलानी Muslim केवल Muslim पुरुस को छोड़ कर क्योंकि वो 3-3, 4-4 या 6-6 साधिया कर सकता है 494 धारा Muslim पुरुस के काम नहीं करती है Uniform Civil Code की वज़े से जो हमारे सम्विधान के आर्टिकल जो की 44 में लिखा हुआ है उसके अनुसार तो यानिकि अगर नालाय को तुमने एक साधी के होती हुए अगर दूसरी साधी कर लीना तो यानिकि 7 साल की सजा और सजा का यानिकि जुर्मानी का प्रॉबीजन है ठीक है समझ बाग गया अब उसके बाद बच्चो हम बात करते हैं जैसे धारा एक 300 है ये धारा 300 जो है वो डैथ की परीभासा को बताता है मडर का मतलब होता है ठीक हत्या तो ये धारा 300 तो क्या बताता है हत्या की परीभासा के हत्या का मतलब क्या होता है लेकिन जो धारा 302 है ये क्या बताता है हत्या का दंड यानकी punishment of murder बताता है और punishment of murder की अगर हम बात करें तो इसमें सजा का provision क्या है कि या तो उसको मिर्तुदंड दिया जाएगा या क्या होगा मिर्तुदंड के अलावा उसे आजीवन कारावास और जुर्माना इस दंड से उसको दंडित किया जाएगा लेकिन यहाँ पर एक बच्चों एक और बात आती है जैसे हम कई बार पढ़ते हैं एक धारा आती है कल्पेवल एक हॉमिसाइड की बात करता है इसको कहते हैं आपराधिक मानववद इसमें भी हाला कि हत्या की बात की गई है लेकिन यहां पर हत्या हत्या नहीं मानी जाती इसको हम आपराधिक मानवद कहते हैं मानवद कहते हैं तो इसमें पांच पॉइंटे जैसे मैं समझा दीता हूं एक तो हुता है सदन प्रॉववक का मतलब हुता है अचानक उकसाना प्रॉवक करना एक होता है यहां पर प्राइविट डिफेंस यानिकी प्रति रक्षा एक होता है यहां पर पॉब्लिक सर्वेंट यानिकी लोग सेवक एक होता है बच्चों यहां पर पर मेडिटेशन इन सदन फाइट इनकी कहने का मतलब है कि बिना पूर्व चिंतन किये चिंतन की फाइट करना अचानक फाइट करना एक होता है बच्चों अन कंसेंट आपसी राजी नामा आपसी राजी नामा अब देखो बच्चों यहां पर क्या मतलब है इसका पहले तो इनको लिख लो तो कल्पेवल होमिसाइट जो की धारा दोसो नुन्यान में है जिसको आप राधिक मानवबद कहते हैं इसका मतलब सदन प्रोवोक अचानक उकसाना प्राइवेट डिफेंस प्रती रक्षा पब्लिक सर्वेंट लोग सेवक पर मेडिटेशन इन सदन फाइट बिना पूर्फ चिंतन के फाइट करना और एक आपसी राजी नामा ओन कंसेंट तो इन पॉइंटों को लिखो मैं समझा दे करता हूँ आप लोगों को देखिए हत्या हत्या कब नहीं मानी जाती धारा 302-299 के मामले पर कब नहीं लगी है हत्या तो इसमें भी होती है मडर तो इसमें भी होता है लेकिन इसको हम आपरादिक मानववद कहते हैं तो कल्पेबल होमिसाइड का क्या मतलब है Southern Provoke का मतलब है कि अचानक जैसे आपको कोई जैसे मैं और कोई दूसरा व्यक्ति आपस में लड़ रहा है लड़ नहीं रहे हम आपस में खड़े हैं और मैं कहा हूं कि तू मुझे मारी नहीं सकता तेरे अंदर इतनी हिम्मत नहीं ए तेरे अंदर तेरे बाजू में तागत नहीं है या तू मुझे मार ही नहीं सकता तो यह एक प्रुवोक हो गया एक तरीके से उकसाना मारने के लिए और दूसरा व्यक्ति जो है उसी उकसाने में मार दे तो इसको धारा 302 के अंतरगत नहीं माना जाता है इसको कहते हैं Sudden Provoke ठ नहीं लगेगी यह आपका 299 का मामला बनेगा एक पब्लिक सर्वेंट कभी कभी क्या होता है कि लोग सेवक जो है जैसे पुलिस है किसी का पीछा कर रही है ठीक है और गलती से जैसे कहते हैं ना Human Rights वाले कभी पैर में आप मारिये या फिर हातों में गोली मारिये और अचान दहारा 302 में नहीं आता है यह आपरादिक मानवबद में आता है पर मेडिटीशन अनिकी पर मेडिटीशन इन सदन फाइट का मतलब है बिना पूर्व चिंतन की फाइट करना दो व्यक्तियों में आपस में लड़ाई हो रही है माल लो उसका कोई यह नहीं था अगर दो सेंट का मतलब है आपसी रादी नामा कि दो लोगों के बीच में आपसी प्यार हो गया ठीक है लड़का लड़की के बीच में घर वाले मानने के लिए साधी के लिए कह रहा है कि हम तुम्हारी साधी नहीं करेंगे घर से भाग गए दौनों पार्क में बैठे हैं और दौन लिला ही समाप्त कर लेते दौनों की आप सहमती थी अब मान के चलो के भई लड़के ने लड़की को खिलाया अब वो खा गई अब लड़के को जैसी वो खिलाने वाली थी अब दौनों खा रहे थे अब इतने में लोग बाग आ जाते हो लड़के को बचा लेते हैं तो क्य लेकिन इसका जो दंड है इस मामली में जो दंड का प्रावधान है वो किस धारा में है वो धारा 304 में है अगर कल्पेवल होमिसाइड बनता है आप रातिक मानव बंद बनता है तो इसमें फिर सजाका प्रावधान कितना होगा इसमें जो सजाका प्रावधान होगा बच्चो आजीवन कारावास या दस वर्स और जुर्माना होगा तो यहाँ पर तो धारा दोस तीन सो दो में क्या था? मिर्तुदंड या आजीवन कारावास और जुर्माना था? यहाँ पर क्या आजीवन कारावास या दस वर्स और जुर्माना होगा? तो वकील क्या काम करता है कि मडर को आपरादिक मानववद में चेंज कर देता है जिससे क्या व्यक्ति को रिलेक्सेशन मिल जाता है ठीक है? समझे की नहीं समझे? यह दिख लिए आपने? बच्छो समझ में तो आ रहा होगा आपको हाला कि थोड़ा सा आपको कठिन लग रहा होगा कि कल्पेबल होमिसाइड दो सो नन्याड में क्या है? तो मैं फिर से बता दू कि इसमें भी मडर होता है आपरादिक मानववद का भई मतलब मडर ही है लेकिन इसमें धारा 302 के अकॉर्डिंग सजा नहीं होती धारा 304 के अकॉर्डिंग सजा होती है कि अचानक किसी को उकसा दिया जाता है वो किसी को मार देता है अपनी प्राइवेट डिफेंस में वो किसी को मार देता है पब्लिक सर्वेंट लोकसेवक किसी को मार देता है या बिना पूर्व चिंतन की फाइट में क्या किसी को उमार देता लड़ाई होती है या आपसी सहमती से भी क्या व्यक्ति मड़ जाता है तो ये जो बनता है वो आपका कल्पेबल होमिसाइड का मामला बनता है जिसमें धारा 304 में दंड का प्रावधान है आज इवन कारावास या दसवर्स और चुर्माना होता है ठीक है समझ में आगया अब बच्चो देखो ये तो चलो समझ में आगया आपको क्लियर हो गया होगा अब इसके बाद हम देखो और भी जैसे कुछ धाराई हम ले लेते हैं अब देखो यहाँ पर आती है बच्चो अब जैसे हम धारा 307 की बात करते हैं धारा का मतलब सेक्षन है और 307 का मतलब क्या अटेंप्टू मडर अटेंप्टू मडर जैसे के दिन है धारा 307 लग जाएगी मानने का प्रियास तो मानने के प्रियास में बच्चो एक बात ध्यान रखना कि जिसको मारा जा रहा है या मानने का प्रियास किया है वो खुद अपने आपने एक प्रूफ होता है तो धारा 307 कमजोड नहीं होती बहुत पावरफुल होती है इसमें सजा का प्रावधान कितना है दस वर्स की सजा होगी और इसमें जुर्माना होगा अगर आपके उपर अटेंप्टू मडर का केस लग जाता है अब उसके बाद बच्चों एक आती है धारा जैसे हम पढ़ते हैं 504 504 का मतलब होता है कि जैसे आपस में कभी कभी होता ना कि गाली गलोच हो जाती है गाली गलोच यनकी गाली गलोच का मतलब यहां intentional insult है आपर एक तरीके से intentional insult यनकी जान बूच कर किसी को जो है अपमानित करना यह गाली गलोच होना तो यह 504 धारा में आती है जिसमें होता यह कि इसमें दो वर्स की सजा या जुर्माना या दौनों से क्या दंडित किया जा सकता है लेकिन एक धारा होती है 506 यह धारा 506 का मतलब क्या है इसमें होता धंकी देना जैसे आप किसी को धंकी देते हो मैं तेरे घर को जलादूंगा ठीक है मैं तुझे मार दूंगा मैं तेरे साथ रेव कर दूंगा यह धारा 506 में आते हैं और बड़ी important धारा है 506 बच्चो धंकी देना एक तरीके से तो धंकी देने में आपने देखा होगा कि इसमें सजा का, वैसे तो आप जनरली को धमकी देते हो, तो दो वर्स की सजा है, तो कितने वर्स की सजा है, इसमें दो वर्स या जुर्माना, या दोनों है, लेकिन अगर आप धमकी कैसी देते हो, जान से मानने की धमकी देते हो, तो यदि आ आप किसी को जान से माणने की धमकी जैसे मुबाइल फॉन पर उसने जान से माणने की धमकी दी और आपने उसकी रिकॉर्डिंग कर ली तो ये धारा कौन सी बनेगी 506 बनेगी और अगर यदि जान से माणने की धमकी दी है तो तब सजा का प्राविजन कितना होगा साथ वर् जुर्माना या आपका दौनों हो जाएगा तो समझ में आ गया तो जान से माणने की धंकी किसी को मर्दर डालना ने तो धारा पांसुछ लग जाएगी तो इसमें क्या धंकी देना जैसे कहते हैं न मैं तुझे देख लूँगा ठीक है तेरे घर को जला दूँगा तेरे हर त जातफात होती है लेकिन जान से माणने की धंकी देते हो तो बच्चों वहाँ सात वर्स या जुर्माना या दौनों का प्राभधान होगा क्लियर हो गया कर नहीं हुआ कि एक बच्चों एक धारा होती है तीनसो तेईस जैसे तीनसो तेईस की मतलब होता है सामन्ने मार सब्सक्तार पुलिस के पास जाते हैं तो कहते है चलो छोड़ो लेकिन फिर भी धारा जो है जिसको हम सामन्ने मार पीट की धारा कहते हैं इसमें भी क्या बच्चों एक वर्स की सजा या जुर्माना या दौनों हैं समझ मांगे धारा तीनसो तीस लग जाती है उस मामले पर तो यहां तक बच्चों मुझे लगता है का आपको समझ में आ गया होगा समझ में आया के नहीं आया एक होती है बच्चे धारा जैसे आपने देखा होगा कि धारा तीनसो चार यह होती है ला परवाहि में किसी को मार देना ला परवाहि में किसी को मार देने का क्या मतलब है धारा तीनसो जैसे आप आप बस के ड्राइवर हो कोई आपके बस के आ गया आ गया तो ये negligence के कारणी तो हुआ लापरवाई की वज़े से कोई मर गया तो वहाँ पर धारा कौन सी लगती है तो वहाँ पर धारा बच्चे causing death by negligence होता है दो वर्स या जुर्माना दो वर्स या जुर्माना या दोनों हो सकता है तो अगर negligence की वज़े से लापरवाई की वज़े से कोई मर जाता है तो दो वर्स की सजा है या इसमें जुर्माना है या दोनों है तो अगर कोई जैसे बस के द्वारा कोई मर जाता है एक धारा आपके बच्चो 304 B है यह काफी important धारा 304 B इसमें जो है दहीज मिर्तियू है बच्चो अगर दहीज मिर्तियू का मतलब है डौरी डैथ अगर आपने किसी से दहीज मांगा जैसे किसी महिला से आप दहीज आपकी पत्री है या आपके माता पिता है दहीज मांग रह करने के लिए मजबूर एक तरीकी से कर दिया जाता है तो डौरी डैथ में क्या होता है सजा का प्रोविजन कम से कम साथ वर्स की सजा तो साथ वर्से लेकर क्या हो सकती कम से कम साथ वर्से लेकर आजीवन कारावास हो सकता है आजीवन कारावास की सजा हो सकती है तो तो कुल मिलाकर बच्चों यहाँ पर मैंने कई धाराओं के विश्य में बताया, लगबग 12-13 धाराएं आपको मैंने बताई और यह बहुत इंपोर्टेंट धाराएं हैं, ठीक है, 497 में बताया, आपको 498 में ए बताया, मैंने 377 बताया, 325 बताया, 504 बताया, 506 बताया, 304 209 में बताया, 301 पढ़ाया, 302 पढ़ाया, 304 बताया, 304 बताया, तो यह जितनी भी धाराओं काफी इंपोर्टेंट धाराएं, तो यह धाराओं से सम्मंदित मैंने आपको कुछ पॉइंट आपको क्लियर किये, कि IPC उन लोगों के लिए बहुत इंपोर्टेंट है, जो प आपने लिख लिया होगा, ठीक है, तो नेक्स्ट लास में आपको बच्चे इसी उत्सा के साथ हम मिलेंगे, जो भी मेरी बच्चे ऑनलाइन या ओफलाइन, जो भी क्लास मेरी देख रहे हैं, आप सभी को बच्चो बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार बच्चो, झालाइन, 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 झाला